प्रग्ननसी के दौरान गैस क्यों बनती हैं इसके बीचे क्या कारण है प्रग्ननसी के दौरान अगर गैस बनने हैं तो कैसे और कौन-कौन से घर लिए उपाए हैं जिनें अपना कर आप अपनी गैस की समस्या को काफी हद तक कम कर सकती हैं चर्चा शुरू करते हैं हमने अभी आपसे कहा कि गैस की समस्या को कम कर सकते हैं यहां हमने समाप्थ होने की बात नहीं की क्योंकि कुछ pregnancy hormones के कारण ये समस्या उत्पन होती है जब hormones सरीर में रहेंगे तो वे side effect के रूप में गैस बनाने का कारे करते रहेंगे इस बात से पूर्ण रूप से छुप कारण नहीं पाये जा सकता लेकिन हाँ काफी हद तक कम जरूर किया जा सकता है ऐसा नहीं है कि हर महिला को गैस बनती ही है लेकिन अधिकतर महिला के साथ ये समस्या आती है खाते समय इस बात का ध्यान लखे कि जितना होसके अधिक से अधिक चबा कर खाएं, आराम से खाएं भोजन को कट के नहीं, चबा चबा कर खाएं इससे आपके शरीर को भोजन को पचाने में मदद लेगी क्योंकि भोजन जितना आसानी से पच जाएगा उतना ही आपको गैस की समस्या से छुटकारा मिलेगा अगर प्रग्नेंसी के समय पेट फूनने की समस्या आ रही है तो गर्वती महिलाओ को यह सजेशन दिया जाता है कि वह थोड़ा थोड़ा खाएं एक बार पूरा भोजन ना करें क्योंकि खाना तो बहुत सरूरी है बच्चे को वोशन के आवसकता होती है खाना तो छोड़ न बिल्कुल नहीं होनी देनी चाहिए अगर गैस की समस्या बन रही है तो आप नीमबो पाने ले सकती है दिन में दो बार ले सकती है आपको फाइदा जरूर मिलेगा माना जाता है अगर गैस बन रही है तो सोड़ा युक्त पेपधार्त से काफी आराम मिलता है यह बात बिल नहीं करना चाहिए अगर फिर भी आपके पेट फूम्ले की समस्या बनी हुई है और आपको गैस बन रही है एक कप गरम पानी में एक चम्मत शहद और आधा चम्मत डाल चीनी पाउडर मिला कर लें उससे आपको फाइदा मिलेगा लेकिन ध्यान रखें डाल चीनी का बहु इसका प्रलोग अधिक ना करें धुम्रपान ना करें चाय ना पियें काफी का सेवन ना करें ग्रेन टीन ना ले शड़ाप का सेवन बिलकूर ना करें इससे भी एसिटिटी और गैस की समस्या चे छुटकाया पाई जाचकता है गरम चीज खाने से बचें पानी पीने के इससे भी गैस समस्या हो सकती है रात को एक चमच मेथी दाना पानी मवेगों का रख दें काली पेड उस पानी को पिए यह भी लगातार गैस के समस्या को देले देले शांत करता है लेकिन मेथी भी गरम होती है इसका सेवन भी कमी करना है आप अपने भोजन में तासीर में भोजे बदार खाएं जैसा कि लौकी तोरी पौदिन अरा तुलसी आधी का रस ले इससे आप और अपने भोजन में फलो का को ज़रूर शामिल करें यह भी पाचन को आसान बनाता है इसके कारण भी आपको फुदा सीन और छारी होती है इसके बाद आसिट के समस्या नहीं ह आपको खाना खाने से पहले पानी पीना है अगर आप सूखा भोजन कर रहे हैं बोड़ा सा पानी बीच पीच में ले सकते हैं लेकिन बाद में आप भोजन के बाद कम से कम 45 मिनट या एक घंटे के बाद ही पानी पीएं पाना खाने के बाद आपको वजर आसन में बैठना चाहिए यह आपको भोजन पचाने के लिए सबसे उत्तम इस्थिती होती है कई बार तनाम के कारण ब्यास बनने लगती है इसके लिए आप योग कर सकते हैं खुद को तनाम से मुक्त रख सकते हैं और वो योग वही करें जो प्रग्नेंसी में किये जा सकते हैं अपना बहुत दोस्तों चैनल सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिलकुल भी न भूलें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें धन्यवाद